फ्रेंड्स, मैं doctor Mukesh Kumar Vijay, senior consultant urologist and andrologist in Kolkata. मैं आपके किडनी, यूरेटर, ब्लैडर और यूरेथ्रा के रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होती है, जैसे वो पुरुष हो या महिला हो, उसका treatment करता हूँ। उसके अलावा पुरुषों की जो सेक्स की प्रॉब्लम है उसको भी ट्रीट करता हूँ। मैंने ये YouTube channel बनाया है आप लोगों को एक बेसिक नॉलेज देने के लिए कि किडनी, यूरेटर, ब्लैडर से रिलेटेड कोई भी कोई प्रॉब्लम होती है तो उसके बारे में आपको एक सही जानकारी मिल सके और आप अपने सही डॉक्टर को दिखा सकें। आज हम बात करेंगे हेमेचूरिया, मतलब पेशाब में blood आने को लेकर, क्योंकि जब किसी के पेशाब में blood आता है तो वह बहुत ज़्यादा डर जाता है, उसे बहुत ज़्यादा चिंता हो जाती है कि वो क्या करे। आज इसी को लेकर हम बात करेंगे कि हेमेचूरिया क्या होता है, किन कारणों से होता है और कैसे आपको पता पड़े कि किस कारण से हो सकता है। तो सबसे पहले हम आपको बताते हैं हेमेचूरिया का मतलब होता है पेशाब में किसी भी तरह का blood आना, चाहे से पेशाब रेड होना या पेशाब के साथ में किसी तरह के क्लॉट्स जो थक्के होते हैं वो आना। तो सबसे पहले हमको बताएंगे आपको एक कुछ चीज़ों का ध्यान रखना पड़ेगा डॉक्टर के पास जाने के पहले, ताकि डॉक्टर्स को पता पड़ सके कि आपके किस कारणों से blood आया है। उसमें से एक मोस्ट इंपॉर्टेंट कारण जो आपको याद रखना है वो है, आपको ये जब blood इस urine में आया है उस समय आपको किसी तरह का पेन है या दर्द है या किसी तरह के पेशाब में जलन है या नहीं, यानी पेनलेस और पेनफुल हेमेचूरिया, यानी कि दर्द के साथ blood आ रहा है पेशाब में या बिना दर्द के या बिना किसी जलन के पेशाब में blood आ रहा है, जिसे हम पेनलेस हेमेचूरिया बोलते हैं। क्योंकि पेनलेस हेमेचूरिया ज़्यादा डेंजरस होता है, पेनफुल हेमेचूरिया या पेन के साथ में blood आना या पेशाब में जलन के साथ blood आना वो उतना डरने की बात नहीं है। दूसरी बात आपको ये ध्यान रखनी है कि आपके जो blood आया है वो पूरा यूरिन ही blood क्लॉट आया है या छोटे छोटे एक दो तक कतरे blood के आए हैं, थक्के के रूप में blood के रूप में आए हैं, या थोड़े बहुत थक्के आए हैं बाकी पूरा urine के लिए कुछ एक थक्के बाहर आए हैं, तो आपको चिंता की बात नहीं है। अगर पूरा urine ही कंटिन्यूअसली रेड कलर का आ रहा है, उसके साथ में इरेगुलर शेप के थक्के आ रहे हैं, बिना किसी शेप के टेढ़े मेढ़े गोल जैसे थक्के आ रहे हैं blood के, तो ये चिंता का विषय है। इसके अलावा आपको देखना है कि पेशाब करने के शुरू में blood आया था या पूरा का पूरा urine blood आया था या पेशाब करने के बाद में थोड़ा blood आया है, इसको भी आपको ध्यान रखना है। चार नंबर में आपको ध्यान रखना है कि सिर्फ एक बार blood आया है या जब भी, भी आप urine पास करने जा रहे हैं तब blood आया है।
तो इन सब चीज़ों को आप ध्यान में रखेंगे, इनके ध्यान में रखने से आपको डॉक्टर को बताएंगे अपने डॉक्टर को, तो उसके लिए बहुत ईजी हो जाएगा इन्वेस्टिगेशन कराना और treatment देना। वैसे तो blood अगर आपके urine में आता है तो चिंता की कोई बात नहीं है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द केसेस के अंदर कोई कैंसर इसका कारण नहीं होता है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कैंसर के बारे में, जिसका सबसे ज़्यादा डर रहता है। अगर आपकी उम्र ज़्यादा है, आपके पेशाब में जो blood आया है वो बिना किसी दर्द के, बिना किसी जलन के आया है, पूरा का पूरा urine blood से मिक्स आ रहा है, उसके साथ में थोड़े बहुत क्लॉट्स आ रहे हैं, या फिर आपका का बार बार में पेशाब में blood आ रहा है। लेकिन ये यूजुअली जो कैंसर में जो blood आता है वो पेनलेस, बिना किसी दर्द के, बिना किसी जलन के होता है। और इसके अलावा कभी-कभी जब किडनी से blood आता है, किडनी कैंसर में या यूरेटर के अंदर कुछ कैंसर होता है, उसमें भी अगर blood आता है, उसमें भी पूरा urine blood मिक्स आता है। लेकिन यहाँ ध्यान देने वाली बात है, अगर पेशाब का थैली का ट्यूमर है तो क्लॉट्स आते हैं, जो आपके थक्के आते हैं खून के, वो यूजुअली इरेगुलर शेप के या गोल शेप के होते हैं। जबकि जब किडनी से या यूरेटर में के कैंसर में अगर blood आता है तो यूजुअली थ्रेड के रूप में आता है। और कभी-कभी किडनी के पेन में जो blood आता है वो क्लॉट होने की वजह से आपके बैक साइड में थोड़ा पेन भी कर सकता है। अब दो नंबर पे बात करते हैं यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के बारे में। अगर पेशाब के urine में अगर आपका इन्फेक्शन हुआ है तो यूजुअली इसमें थोड़ा blood आता है सम क्लॉट्स के रूप में, थोड़ा सा थक्के के रूप में urine आता है, में blood आता है, और वो urine में पूरा urine, रेस्ट ऑफ urine आपका जो क्लियर रहता है। लेकिन कुछ एक पेशेंट्स होते हैं जो blood थिनर, जैसे कि blood को पतला करने वाली हार्ट के लिए कुछ मेडिसिन खाते हैं, वो जो मेडिसिन खाते हैं उन मेडिसिन की वजह से आपको कंटिन्यू पेशाब में blood आ सकता है। लेकिन यहाँ एक बहुत ज़रूरी बात है, इसमें पेशाब में जलन भी साथ में होता है, यानी आपका पेशाब के जलन होगा, साथ में ये blood आएगा। यूजुअली ये जो बुजुर्ग महिलाएं होती हैं या बुजुर्ग पुरुष होते हैं या फिर प्रोस्टेट के जो पेशेंट्स होते हैं उनमें यूरिन ट्रैक्ट इन्फेक्शन की वजह से blood आता है। पर इसमें बात ध्यान देने की है, इसमें यूजुअली कंटिन्यूअस blood नहीं आता है, इसमें थोड़े बहुत क्लॉट्स के रूप में blood आता है, प्लस पेशाब में जलन रहती है। तीन नंबर पर बात करते हैं जो कॉमन कॉज होता है blood में, urine में blood आने का, वो होता है स्टोन। अगर आपके किसी भी यूरिनरी ट्रैक्ट में स्टोन है तो उसमें इरेगुलर blood आ सकता है साथ में, लेकिन उसके साथ में पेन होगा। अगर आपका ब्लेडर में स्टोन है तो ब्लेडर को इरिटेट करके ब्लेडर से पेशाब के साथ में blood आ सकता है, इसमें इंटरमिटेंट blood आएगा, पेशाब में दर्द होगा, साथ में कभी-कभी ऐसा लगेगा कि पेशाब आपका अटक गया है। जब आप अपनी बॉडी को थोड़ा सा शेक करते हैं या हिलाते हैं तो स्टोन उस पेशाब के रास्ते से अलग अलग हट के पेशाब की थैली में वापस साइड में हो जाता है और urine वापस आने लगता है।
उसके अलावा अगर यूरेटर में जो किडनी की जो नली है, जो किडनी से लेके पेशाब थैली में यूरिन लेके आती है, उस नली में अगर स्टोन है तो आपके दाएं या बाईं तरफ पीछे साइड कमर में, अपर साइड में, और वो पेन आगे की तरफ बहुत सीवियर तौर से आता है, साथ में उसमें blood भी आ सकता है। उसके अलावा कभी-कभी किडनी के अंदर blood आता है, उसके अंदर जो blood आता है वो भी थोड़ा बहुत पेनफुल होता है, राइट साइड या लेफ्ट साइड के बैक में आपकी पेन होता है। तो फ्रेंड्स, आज आपने जाना कि हिमेचूरिया के क्या मेन कारण होते हैं। इन कारणों के अलावा एक रेयर कॉज आजकल इंडिया में और देखा जा रहा है, वो है ट्यूबरक्लोसिस। अगर आपके किडनी यूरेटर ब्लैडर में ट्यूबरक्लोसिस या टीबी होता है, उसमें भी blood आता है, लेकिन इसमें यूजुअली जो blood आता है वो उसके साथ में पेशेंट को बार बार ही पेशाब जाना पड़ता है, क्योंकि इसमें पेशाब की थैली आपकी छोटी हो जाती है और आपको हर 10-15 मिनट में, आधे घंटे में पेशाब जाना पड़ता है, रात को 15-20 बार पेशाब जाने के लिए उठना पड़ता है, और आपका पुराना हिस्ट्री भी होता है कि आपको पहले क्यों भी टीबी हुआ था। तो ये तो मेन चार कारण थे, किसी तरह का कैंसर, पेशाब का इन्फेक्शन, पेशाब के ट्रैक्ट के अंदर कहीं स्टोन और ट्यूबरक्लोसिस। जब पेशेंट हमारे पास शुरू शुरू में आते हैं तो सबसे पहले हम उनका अल्ट्रासोनोग्राफी और यूरिन रूटीन और कल्चर examination करवाते हैं। और आपके पास किसी आसपास किसी डॉक्टर की व्यवस्था नहीं बैठ पा रही है तो आप अपने हिसाब से एक अल्ट्रासोनोग्राफी किडनी यूरेटर ब्लैडर की अवश्य कर लें, ताकि आपके डॉक्टर को उसके लिए ईजी रहेगा। उसके बाद में कभी-कभी हमको दो और प्रोसीजर करने की जरूरत पड़ती है, दो इन्वेस्टिगेशन फर्दर करने पड़ते हैं तो कंफर्म कि blood, ये blood कहाँ से आया है। एक तो होता है सीटी स्कैन, मतलब एक ये कलरफुल बड़ा एक्सरे होता है सीटी स्कैन, उसको करके हम देखते हैं कि ये किडनी स्टोन या ब्लैडर में ट्यूमर या किसी वजह से तो नहीं हुआ है। और कभी-कभी हम लोगों को सिस्टोस्कोप, एक दूरबीन से आपके पेशाब के रास्ते को, पेशाब को थैली को देखते हैं कि ये blood कहाँ से आया है। तो फ्रेंड, आपके अगर यूरिन में कभी blood आया है तो उसकी चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आज के टाइम में जो blood आता है वो न मो-, मोस्ट कॉमनली जो नॉन कैंसरस कॉज, जो बिना कैंसर के कॉज की वजह से होता है, उसमें चिंता की कोई बात नहीं होती है। तो फ्रेंड्स, हम लोग डॉक्टर के, अगर आपके शरीर में कभी blood आया है तो आप इमीडिएटली अपने डॉक्टर से संपर्क करें, क्योंकि blood अगर आपका कंटिन्यूअसली पेनलेस आ रहा है तो आप उसको कर सकते हैं। सिस्टोस्कोपी की एक वीडियो भी है जो कि आप मेरे YouTube channel पे देख सकते हैं, और सिस्टोस्कोपी से रिलेटेड और blood से रिलेटेड और भी कोई आपकी क्यूरीज होती है, blood में रक्त में कोई blood आने की कुछ क्यूरीज होती है, आप मेरे कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं उसका उत्तर देने की कोशिश करूंगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो इसे शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। नमस्कार।